हेलो dosto, कैसे हैं आप लोग। dosto आज की इस video में हम बात करने वाले हैं आपसे, आप youtube video के अंदर अपना i button kaise add kr skte ho। जैसा कि आपने youtube video के अंदर देखा होगा, एक i button होता है कॉर्नर पर, उसको दबाने से या तो वो सब्सक्राइब के लिए मांगता है या फिर और video के लिए यहाँ पर मांगता है। जैसा कि आप ये जो i button यहाँ देख रहे हो, इसको आपको किस तरीके से ऐड करना है। dosto सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आपको वाइट स्टूडियो ओपन कर लेना है और उसमें जिस भी video पर आपको आइकन लगाना है जो i button का है, उस video को dosto इस तरीके से सेलेक्ट करके यहाँ से इस पेंसिल पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद dosto आपको यहाँ जाना है कॉर्नर में और यहाँ एक एडिटर का ऑप्शन होता है लेफ्ट में, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद dosto आप यहाँ से इसको ट्रिम भी कर सकते हो, ब्लर कर सकते हो, ऑडियो को जोड़ भी सकते हो, लगा भी सकते हो। और एक यहाँ पर आपको मिलता है इंफॉर्मेशन कार्ड जो कि i button होता है। इसको dosto आपको यहाँ से पहले dosto आपको टाइमिंग सेट कर लेनी है कि किस टाइम पर आप उसको लगाने वाले हो। जैसे मुझे दो मिनट के ऊपर लगाना है और या मुझे स्टार्टिंग में लगाना है, और यहाँ से आप i button पर क्लिक कर लेना। अब dosto i button पर क्लिक करने के बाद या तो आप उसमें video जोड़ सकते हो, प्लेलिस्ट जोड़ सकते हो, चैनल जोड़ सकते हो, लिंक जोड़ सकते हो। मैं यहाँ पर चैनल पर क्लिक कर देता हूँ। अब आपको dosto कोई भी चैनल यहाँ से सर्च कर लेना है जिसको आप i button पर लगाना चाहते हैं। जैसे मैंने अपना channel DS Tech Hindi search कर लिया है। अब आपको यहाँ पर dosto एक कस्टम मैसेज लिखना है जो वहाँ पर अंदर खोलने के बाद होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक ही चीज़ लिख देता हूँ, सब्सक्राइबर। आपको बताने के लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सब्सक्राइब, सब्सक्राइब चैनल, ठीक है, ये यहाँ पर लिख देना है। जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है। और जो टीजर टेक्स्ट है जो i button पर कोई क्लिक करने से पहले जो दिखता है वो भी आपको यहाँ पर लिख दिया मैंने, ठीक है। तीस आप लिख सकते हो कैरेक्टर, या तीस की लिमिट है। और यहाँ से dosto आप इसको कर सकते हो सेव। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से आपको i button यहाँ पे दिखने वाला है, ठीक है। और आप यहाँ को यहाँ कर देना है dosto सेव। सेव करने के बाद में जैसे ही आपकी video ओपन होगी तो ये i button आपको वहां पर दिख जाएगा। स्टार्टिंग की आपकी जो भी आपने टाइम सेट किया है, तीन सेकंड, चार सेकंड, दस सेकंड, उस तरीके से। dosto इस video में मैंने आपको i button लगाना बताया है video के अंदर। video हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।